चेहिन मेरे प्यारी फोजी नोजवानों आपकी सेवा में सदे उतत पर रहने वाला एकमात्र भरोशमन यूट्यूब चैनल आर्मी अचीवर्स में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आपकी सुविधाओं को मद्देनाजर रखते हुए कड़ी मेनस से ये डेटशीट में ने तैयार की है जिसके अंदर दोस्तो आपको मन्त वाइस, स्पोर्ट्स कोटे वाइस और कहां-कहां पर ट्रेड वाइस भरती है उन सेंटरों के आपको इहां पर डिटेल में बता रहा हूँ जो की दोस्तो आपको इहां पर देखने को मिल जाएंगे तो दोस्तो वीडियो को देखके ऐसे ही स्केप मत कर देना वीडियो को अंते तक जरूर देखें ठीके दोस्तो यहां पर 10 अक्टूबर से इस सेंटर में जो है रेली भरती स्टार्ट हो जाएगी 21 अक्टूबर तक चलेगी इसमें अभी कौन-कौन से ट्रेड हैं जो एपलाई कर सकते हैं वो है जनरल डूटी, SHGD, ट्रेड में और नेशनल, इंटरनेशनल वाले, स्पोर्ट्स वाले बच्चे भी अपलाई कर सकते हैं अभी इसी सेंटर के अंदर जो AEC सेंटर वाले बच्चे हैं, APS सेंटर वाले बच्चे हैं वो जाके कलर कैस्केटी की ट्रेड से भरती देख सकते हैं ठीक है दोस्तो, आइटिलरी सेंटर हैदराबाद के अंदर अभी हम बात करते हैं दोस्तो, बंगाल इंजिनेरिंग ग्रूप एंड सेंटर रोड़की की तो इस सेंटर के अंदर दोस्तो, जो भरती है वो रिशेडूल हो चुकी है और वो जब नेक्स्ट भरती जो स्टार्ट होने वाली है, वो है फ्रेंट्स यहाँ पे 10 अक्टूबर से 10 अक्टूबर से चलेगी तो 15 अक्टूबर तक चलेगी है और इसके अंदर कौन-कौन सी ट्रेड है उस चार्ट के अंदर नहीं लिखा हुआ है, बागी पुराने चार्ट में दोस्तो, जीडी कलर्क वगेरा सारी ट्रेड थी रिसेडूल हुआ है चार्ट, नहीं डेट 10 अक्टूबर है तो इसको ध्यान रखें, अगले मेने के 10 अक्टूबर को इस सेंटर में भरती होगी 1STC जवलपूर के अंदर, दोस्तो, 1STC जवलपूर के अंदर 17 अक्टूबर से भरती स्टार्ट होगी और देख सकते हैं, आप इसका जो कॉमन एंटरेंस एक्जाम है, 15 जनवरी को होगा, यह सेकेंड बेच वाली भरतिया होगी और फ्रेंट्स इसका अंदर, जनरल डूटी, टेक्निकल, ट्रेडमेन, स्पोर्ट वाले बच्चे अपलाई कर सकते हैं कुमाउ रेजिमेंट सेंटर जो के रानी खेत में है, इस सेंटर में दोस्तों 17 अक्टूबर से भरती स्टार्ट होगी और यहाँ पे दोस्तों 22 अक्टूबर तक भरती चलेगी, इसमें जीडी, ट्रेडमेन, दो पोस्ट निकली हुई है और यहाँ पे 23 अक्टूबर को स्पोर्ट वाले बच्चे भी नेशनल इंटरनेशनल वाले जाके अपलाई कर सकते हैं अब बात करते हैं सबसे बेस्ट भरती जो कि अभी लेटेस निकली हुई है फ्रेंड्स, वो सेंटर के अंदर आपको जरूर फार्म बनना चाहिए यहाँ पे है AOC सेंटर, सिकंदराबाद, AOC सेंटर में दोस्तों सिविलेन की भी भरती खुली है जो कि 3068 पत पे है ग्रूप C की इसके अलावा दोस्तों अग्निवीर से रिलेशन की भरती खुली है जो कि 29 अक्टूबर से स्टार्ट होगी 15 जनवरी को कॉमन एंटरेंस एक्जाम इस सेंटर में होगा इसके अंदर जो ट्रेड है दोस्तों अग्निवीर के लिए वो है SSGD यानि स्टोर हैंडलिंग का जो इस सेंटर के अंदर दोस्तों यहां पर एक नवंबर से भरती स्टार्ट होगी 30 नवंबर तक चलेगी जनरल डूटी इसके अंदर ट्रेड निकले भी है और यह भी रिसेडूल हुआ है दोस्तों ठीक है बेंगाल इंजिनेरिंग ग्रूप और बॉम्बे दोनों ही रिसेड दोनों ही सेंटर के नहीं आईए क्योंकि दोनों में ही नर्सिंग असिस्टेंट के सबसे आदा वेकेंसी होती है उन नर्सिंग असिस्टेंट को अगनी वीर के अंदर सामिल नहीं किया गया है तो जैसे ही दोस्तों जीडी क्लर्क टेक्निकल की भरतियां खतम होगी एम से र पर दोस्तों अभी चार्ट इसका निकल चुका होगा मगर पहुचा नहीं है हमारे पास लद्दाग स्काउट और प्रेसिडेंट बोडिकार्ड के लिए भी बहुत सारे बच्चे जरूरत इसके लिए अपलाई करना चाहते हैं मगर आपको बता दें इस टोटल ही प्रेसिडेंट बोडिकार्ड का दोस्तों जो स्ट्रेंट है वो 2300 रहता है तो इसमें बहुत ही कम वेकेंसिया होती है हर साल इसकी भरती हो ना हो ये डिपेंड करता है महां की वेकेंसि के उपर ठीक है पिछली बार खुली थी इस बार चुकी है या फिर अभी 30 सितंबर तक खतम हो जाएगी जो कि आप देख सकते हैं ठीक है इसक्रीन पर यहां पर यह है टोटल 31 सेंटर जिनकी भरतियां खतम हो चुकी है और मैंने इन सभी से आपको अपडेट करवाया था चैनल पर दोस्तों ऐसी ही अपडेट वाली जानका जबारत वंदे मातरम